Module 132, causes of PTSD. Now we will discuss about the social factors. Social factors वो फैक्टर्स होते हैं जो कि आपको सोशली आपके अंदर आ, वजह बनते हैं किसी डिसऑर्डर को डेवलप करने की, ठीक है। तो हम उसमें देखेंगे कि कौन से ऐसे सोशल कॉजेज़ हैं जो कि एक बच्चे के अंदर पीटीएसडी के सिम्टम्स डेवलप कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ कहा जाता है कि लोअर सोशो इकोनॉमिक स्टेटस जो है आ, उस वहाँ के बच्चे जो हैं वो आमतौर पर पीटीएसडी के सिम्टम्स जो है रिपोर्ट करते हैं। अगर हम इसे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो आपको ये आइडिया होगा कि जो लोअर सोशो इकोनॉमिक स्टेटस है वहाँ पर बहुत ज़्यादा बाउंड्रीज़ जो हैं वो डेवलप नहीं हुई होती। तो चूँकि वो बाउंड्रीज़ डेवलप नहीं हुई होती इसलिए इस तरह का एक्सपीरियंस जो है जिसके अंदर आप सेक्सुअल अब्यूज़ भी आ, कह सकते हैं, आप इसको आ, ये भी समझ सकते हैं कि कोई किसी को कोई फ़िज़िकल अब्यूज़ कर रहा हो या कोई किसी को विटनेस कर ले या कुछ ऐसा होता हुआ देख ले, तो this is something कि ये लोअर सोशो इकोनॉमिक क्लास जो है उसके अंदर पीटीएसडी के जो केसेस हैं वो थोड़े से ज़्यादा रिपोर्ट किए गए हैं। और इसकी वजह ये भी हो सकती है चूँकि उनको बहुत ज़्यादा मटीरियलिस्टिक गेन्स उनके पास नहीं होते, बहुत ज़्यादा ऐसी ऑप्शंस नहीं होती कि वो अपने बच्चों को ज़्यादा सेफ्टी में या सिक्योरिटी में रख सकें, तो it might be the reason कि जो उनके साथ इस तरह के इंसिडेंट्स हैं वो ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं। इसके साथ साथ अगर बच्चे ने कुछ इस किस्म की चीज़ें होते हुए देख ली हैं, जिस तरह आप समझें कि वार जोन है, ठीक है, वार जोन के अंदर बच्चे ने सेक्सुअल अब्यूज़ होते हुए देख लिया, मर्डर होते हुए देख लिया या बच्चे ने फाइटिंग देख ली है, तो वो जो सारी चीज़ें हैं वो एक जो है मिल के बहुत हद तक चांसेस हैं कि नाइटमेयर्स के फॉर्म में बच्चे को रिफ्लेक्ट हों या कोई क्यूज़ अगर उसको मिलें तो वो उससे एकदम से जो है स्टार्टल्ड रिस्पॉन्स उसका आना शुरू हो जाए, तो it might possible कि जो पीटीएसडी है वो इसकी वजह से भी कॉज हो सकता है। इसके साथ साथ अगर आ, एक दफ़ा इवेंट हुआ है और वो ख़त्म हो गया है, उसका effect may possible, it may possible, it is not compulsory कि एक लेस हो उस चीज़ से जो कि बार बार हो रही है। अगर एक चीज़ बार बार रिपीट हो रही है तो उससे जो डिस्टर्बेंस है वो मल्टीप्लाई हो जाएगी बजाय उस उस इवेंट के जो कि सिंगल टाइम इंसिडेंट है। तो अगर एक बच्चे के साथ एक दफ़ा सेक्सुअल असॉल्ट हुआ और वो जो है दोबारा रिपीट नहीं हुआ तो उसका प्रॉब्लम जो है वो उतना नहीं होगा जितना उस बच्चा प्रॉब्लम आपको साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस रिपोर्ट करेगा जिसके साथ वो इवेंट मल्टी टाइम जो है वो रिपीट हुआ है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि जब एक दफ़ा इवेंट हो गया और अगर वो रिपोर्ट हो गया है तो फैमिली ने फिर उसको किस तरह टेकअप किया है। तो दैट इज़ समथिंग कि जो सोशल कॉजेज़ हैं उसके अंदर हमने इस चीज़ का भी ख्याल रखना होता है। देन अगर उस ट्रॉमा से रिलेटेड कोई फाइनेंशियल लॉस हुआ है या कोई और लॉस हुआ है तो वो चीज़ जो है वो बहुत, जिस तरह अगर कोई बॉडी पार्ट लॉस हो गया है तो वो चीज़ जो है वो पीटीएसडी में बहुत हद तक कंट्रीब्यूट करेगी। या फाइनेंशियल लॉस हो गया है, जिस तरह फ्लड्स में होता है, अर्थक्वेक में होता है, कार एक्सीडेंट्स में होता है, या कोई फैमिली मेम्बर की डेथ हो जाती है ड्यूरिंग एक्सीडेंट, अननेचुरल डेथ जिसे कहते हैं, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो भी मिलकर पीटीएसडी को कॉज करने का एक बहुत बड़ा एलिमेंट बनती हैं। Thank you.